सो गाइस, आज होने वाला है अपना q and a, क्योंकि आज है गाइस संडे और मैं इस टाइम वीडियो शूट कर रहा हूँ और I don't know कि आज मैं इस वीडियो को पब्लिश भी कर पाऊँ, but I will try my level best, so don't worry. तो आज हमने टॉप 20 क्वेश्चन पिक किया है जो कि मोस्ट ऑफ पीपल्स बार बार क्वेश्चंस रिपीट करते रहते हैं, तो मैं उसका जवाब देने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक बने रहना, हो सकता है कि इसमें से आपका भी कोई सवाल या जवाब हो। So let's get started. So first question है साइज बोल्ट है। देखो भाई, हम ईमेल्स में से ही नाम पढ़ पाते हैं, अगर आप अपना नाम मेंशन कर दोगे तो और भी बेटर होगा, क्योंकि ईमेल्स वगैरह सबका अजीब टाइप सा होता है गाइस, किसी किसी का परफेक्ट होता है। तो देखो इन्होंने क्वेश्चन किया कि मेरा 8 फीट का डिस्टेंस है, तो ये फीट बैठेगा देखने के लिए या नहीं। ये 32 इंच स्मार्ट टीवी के बारे में बात कर रहे हैं, तो देखो भाई 8 फीट के डिस्टेंस में परफेक्ट है, आप यस कंफर्टली वॉच कर सकते हो, सो don't worry. और फिर सेकंड क्वेश्चन है अभिजीत कुमार का कि भाई ये टीवी 10 ईयर चल सकता है या नहीं। <laughs> भाई साहब ये क्वेश्चन बहुत ही अलग है यार। देखो आज 10 ईयर की बात बोलूँ तो I think अगर आप चलाना चाहोगे तो नहीं चलना चाहिए, क्योंकि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाएगा। और मुझे लगता है कि 10 साल में बहुत सारा चीज़ चेंज हो सकता है, तो आपका माइंड भी चेंज हो जाएगा, तो आप भी खुद नहीं देख पाओगे। हाँ, इसका अगर मैं जवाब दूँ तो आप अनबॉक्स मत करना और उसको ऐसे जैसे घर में लाए हो वैसे रख देना, तो 10 ईयर क्या ये 20 ईयर भी चल सकता है। बाकी थर्ड क्वेश्चन है गाइज रेनू पटेल जी का। इन्होंने क्वेश्चन किया कि फ़िलहाल आप अपनी वीडियो कैसे रिकॉर्ड करते हो। तो देखो गाइज, पहले तो मैं अपने इस स्मार्टफोन से रिकॉर्ड करता था जो कि सैमसंग का S21 FE है, बट रिसेंटली आप अगर कुछ वीडियो मेरे पीछे जाओगे तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि हम अपने 10 के स्पेशल वीडियो में कैमरा परचेज किए थे, तो उससे इस टाइम आप वीडियो शूट करते हैं, जो कि सोनी का ZV-E10 है। अब चौथा क्वेश्चन है गाइस कि पवन कुमार शर्मा जी का कि एंड्रॉयड टीवी में सेटअप बॉक्स कनेक्ट करके देख सकते हैं या नहीं। तो देखो गाइस, आप कोई भी स्मार्ट टीवी बाय करोगे तो उसमें आप सेटअप बॉक्स यूज कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये टीवीज वगैरह होता है उसमें बहुत सारा कंसोल्स दिया होता है, बहुत सारा पोर्ट्स होता है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप से यूज कर सकते हो। तो स्मार्ट टीवी का ये बेनिफिट्स होता है कि आप हर टाइप से उसको यूज कर सकते हो। पांचवा क्वेश्चन है कार्टून कॉमेडी का, जो कि बोल रहा है कि बार बार बोल रहे हैं रियलमी अच्छे नहीं हैं और रियलमी बाय करने को सजेस्ट कर रहे हो। देखो ये क्वेश्चन इसलिए इन्होंने किया क्योंकि देखो गाइस हमने S21 FE और Realme 12 Pro Plus का कैमरा कंपैरिजन किया था, तो उसमें रियलमी अच्छा नहीं है, फिर भी मैं सजेस्ट कर रहा हूँ अगर कोई क्वेश्चन करता है तो। तो देखो इसका एक सिंपल सा रीज़न हो जाता है गाइस कि S21 FE ना जो बैटरी ड्रेन है बहुत ही ज़्यादा देता है। मैं तो गए खैर इसको कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता हूँ because हमारे पास इन्वर्टर वगैरह है, मैं टाइम टू टाइम चार्ज कर लेता हूँ, मैं ज़्यादा आउटडोर भी नहीं जाता हूँ, तो मेरे लिए ये परफेक्ट है। लेकिन अगर आप आउटडोर ज़्यादा जाते हो तो आपको अगर ये बैटरी अगर डाउन हो जाएंगे तो वहाँ पे आपको पावर बैंक का नीड हो सकता है, तो इसलिए मैं जल्दी इसको सजेस्ट नहीं कर सकता हूँ। और रहा बात कैमरे की, तो थोड़ा सा नीचे हो जाता है Realme 12 Pro Plus S21 FE के कंपैरिजन में, कुछ कुछ ऐसे जगहों पे हैं जो बीट नहीं कर पाता है S21 FE को। अब छठा क्वेश्चन है गाइज विशाल लोनकर का, इस टीवी में कोई प्रॉब्लम होता है तो क्या करें? देखो आज आपके टीवी में कोई भी में प्रॉब्लम हो ना तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल उनके जो आ, सर्विस सेंटर का जो नंबर होता है आप गूगल से आप पता कर सकते हो और फिर वहाँ पे बात कर सकते हो और वहाँ से आपको सजेशन मिल जाएंगे कि क्या करना चाहिए। सातवां क्वेश्चन है अभिजीत कुमार का कि भाई मेरे पास वाईफाई नहीं है, फ़ोन के हॉट स्पॉट से चल सकता है क्या? तो देखो गाइस, वाईफाई एक तरह से वो भी वाईफाई ही हुआ। अगर आप फ़ोन का हॉट स्पॉट ऑन करते हो तो yes you can play your smart TV, because हम भी यहाँ पे वही चीज़ करते हैं, हमारे पास भी वाईफाई का कोई ऐसा सुविधा है नहीं, तो हम भी अपने स्मार्ट टीवी को अपने हॉट स्पॉट से ही चलाते हैं, सो don't worry. <laughs> एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा वो लग रहा है गाइस कि आप लोग प्लीज़ इसको ज़्यादा वो मत लेना, क्योंकि मैं अपने हेयर को बार बार सही कर रहा हूँ। तो ऐसा इसलिए गाइस क्योंकि इस टाइम मैं तुरंत नहा कर के आया हूँ और वीडियो शूट करने का प्लानिंग कर रहा हूँ, तो मैं हेयर को अभी बांधा नहीं हूँ, सो don't mind. सो आठवां क्वेश्चन है शिवा जाट भाई का, भाई ये M I A series smart TV लेना चाहिए या न्यू लॉन्च होने का वेट करें, because हो सकता है इससे अच्छी लॉन्च हो। तो देखो भाई स्मार्टफोन है नहीं जो उतना ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को मिलेगा, बहुत सा बहुत थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट करता है वो भी। अगर ट्वेंटी वोल्ट स्पीकर है तो उसको थर्टी वोल्ट कर देंगे, या फिर सॉफ्टवेयर यूआई में थोड़ा सा डिफरेंट करेगा। तो आप इतना दिन वेट मत करो, एम आई ए सीरीज भी परफेक्ट है उस बजट में जिस बजट में ये स्मार्ट टीवी आ रहे हैं। सो नौवीं क्वेश्चन है मालवी पॉल का कि after seen your review today I place order of Acer V series QLED fifty five, I hope after sale service is good and it will not disappointed to me. तो देखो भाई ये आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाले हैं, बट मैं अगर आपको कुछ सजेशन दूं तो मैं यही बोलूंगा कि अगर आप अपने स्मार्ट टीवी को या तो वॉल माउंट कर लियो या फिर स्टैंड पे फिक्स कर लियो तो उसका प्लेस ज़्यादा चेंज मत करो, मतलब एक जगह पे फिट कर लियो तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर आप ज़्यादा जगह चेंज करोगे तो शायद प्रॉब्लम हो सकती है। दसवां क्वेश्चन है रेनू पटेल का, ये लोकेशन कहाँ है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है और दोनों फ़ोन में से किसके जूम क्वालिटी अच्छी आती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका क्वेश्चन करने का तरीका बहुत ही यूनिक है, क्योंकि आपने पहले लोकेशन के बारे में बोला ताकि मैं उसका रिप्लाई दूं, तो ऐसा नहीं है, मैं रिप्लाई फिर भी देता। और सेकंड बात, आप अगर पूछ रहे हो कि जूम क्वालिटी किसकी अच्छी है तो देखो गाइस इसमें जो Realme 12 Pro Plus है उसमें आपको 120x zoom मिलता है, तो ऑब्वियसली वहाँ पे आपको बेटर देखने को मिलेंगे S21 FE से, क्योंकि मैंने कंपेयर भी किया है वीडियो, आप उस वीडियो को भी वॉच कर सकते हो। मैं आई बटन में लिंक कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप वॉच कर लेना। वहाँ पे हमने सारे डिटेल्स में दोनों स्मार्टफोन का जूम्स का जो है वो वीडियो आउटपुट दी है आपको, तो वो जरूर वॉच कर लेना। और रहा बात ये लोकेशन का गाइस, तो ये देखो बिहार के मधुबनी डिस्ट्रिक्ट के राजनगर प्लेस है, वहाँ पे आपको ये पुराना किला वगैरह इस टाइप का है, तो बहुत ही मज़ा आता है वहाँ घूमने में। <laughs> सो अगर आपको आना हो तो आ सकते हो। बाकी ग्यारहवां क्वेश्चन है संजय भाई का कि periscope in Realme 12 Pro Plus vs telephoto lens in Samsung Galaxy S21 FE which is better and what is the difference। तो सेम क्वेश्चन हुआ कि आपको इन दोनों में क्या डिफरेंस चाहिए, वो भी जूम में। तो देखो गाइस दोनों दोनों में जो लेंस अलग अलग टाइप के यूज किए हैं, टेलीफोटो एंड पेरिस्कोप का, तो हमने इन दोनों के बीच के डिफरेंस का वीडियो भी डाले हैं और इन दोनों को कैमरा कंपेरिजन भी किया। So yes you can watch, description में लिंक दिए गए हैं, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। बारहवीं क्वेश्चन है गाइस अनुम तासो भाई, भाई आप कौन सा वीडियो एडिट ऐप यूज करते हो? तो देखो गाइस मैं recently V N apps use करता हूँ ज़्यादातर और उसके सपोर्टिंग के लिए कैनवा यूज करता हूँ और समटाइम्स मैं कैपकट का भी यूज कर लेता हूँ। तेरहवीं क्वेश्चन है रेनू पटेल जी का, इन्होंने अगेन क्वेश्चन किया है टेलीफोटो से जूम करने पर कौन सा ज़्यादा दूर तक क्लियर रिकॉर्ड कर पाता है। तो देखो गाइस हमने इस पर डेडिकेटेड वीडियोज बनाए हैं, तो आप उसको वॉच कर लो, वहाँ से आपके डाउट्स सारे क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैं अभी बोलूँगा तो उससे आपका सारा डाउट्स क्लियर होने वाला है नहीं। सो आप चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए। चौदहवीं क्वेश्चन है सत्या भाई एंड मुरारी भाई का कि भाई आप मधुबनी से हो? तो yes bro, I am from Madhubani और बिहार में पड़ता है ये डिस्ट्रिक्ट। मुझे पता है कि आप लोग भी इधर से ही हो and I am very happy कि आप लोगों के पास मेरा वीडियो रिकमेंड हुआ है, because मैं चाहता था कि मेरा वीडियो मेरे लोकेशन में भी रिकमेंड हो और मैं अपने दोस्तों को भी नहीं पता था जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था और उनके पास भी रिकमेंडेशन से ही उन लोगों को पता चला है, तो मैं अपने आप पे प्राउड फील करता हूँ। So thank you so much. And बाकी पंद्रहवीं क्वेश्चन है गाइस कि कुछ लोगों का कमेंट्स है, बहुत सारे लोगों का, कि भाई लिखा है ट्वेल्व प्रो प्लस और आप बोल रहे हो eleven pro plus. Yes guys, it's my mistake, very big mistake. देखो एक्चुअली ये हुआ क्या कि मैंने उससे कुछ दिन पहले रिसेंटली Realme 11 Pro Plus और Vivo V27 का कैमरा कंपैरिजन किया था, तो मुझे वो दिमाग में बैठ गया था और जिस टाइम मैं वीडियो शूट कर रहा था तो मेरे मुंह से वो चीज़ निकल गया और एडिट करते टाइम मुझे पता चला कि भाई मैंने तो मिस्टेक कर दिया, बट मैं क्या ही कर सकता था, मुझे वो वीडियो पब्लिश करना था। सो, मैं ट्राई करूँगा कि अगेन मुझसे ये चीज़ मिस्टेक ना हो। बाकी सोलहवीं क्वेश्चन है ले भागो चैनल की तरफ से, Realme 12 Pro Plus में पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्डिंग है क्या? तो देखो गाइस मैंने ये चीज़ अपने वीडियो में भी बताया है कि भाई इसमें आपको पोर्ट्रेट वीडियो देखने को नहीं मिलते हैं, इस वजह से मैं इसको S21 FE से नीचे वाले रैंक पे दिया हूँ कैमरे के अगर बात आती है तो, बाकी अदर चीज़ में हो सकता है कि आगे हो। यस, सत्रहवीं क्वेश्चन है कि this Acer advance I series best और not, M N M king Y का ये कमेंट्स है। तो देखो भाई ये कोई भी स्मार्ट टीवी हो ये बेस्ट नहीं हो सकता है, ठीक है, इसे आप गुड बोल सकते हो जिस प्राइस पॉइंट पे आता है उस प्राइस पॉइंट पे, लेकिन मैं बेस्ट नहीं बोल सकता हूँ क्योंकि हर वो प्रोडक्ट है जिसमें कुछ प्रॉस होते हैं कुछ कॉन्स होते हैं, तो आपका क्या नीड है उस पर डिपेंड करते हैं। बाकी अठारहवीं क्वेश्चन है शिवम गोयल भाई का कि भाई S21 FE का बैटरी कितना चलता है। तो गाइस अगर आप नॉर्मल से यूजर हो, अगर आप मेरी तरह यूज नहीं करते हो तो आप दो बार चार्ज करना पूरे दिन में, मतलब दो बार चार्ज करना पड़ेगा। बाकी अगर मेरी तरह आप इसका यूज करते हो अच्छे से, क्योंकि मैं इसमें एडिटिंग वगैरह भी करता हूँ और हैवी टास्क करता रहता हूँ, तो मुझे 3 बार चार्ज करना पड़ता है और मैं ज़्यादातर घर में ही रहता हूँ तो मुझे उतना फ़र्क नहीं पड़ता 4 बार भी चार्ज करना पड़े तो, क्योंकि मेरे पास बेड के पास ही चार्जर का वो लगा हुआ है। <laughs> सो आप ये चीज़ कर सकते हो, तो आप भी इस स्मार्टफोन को बाई कर सकते हो। यस, 19वीं क्वेश्चन है गाइस गोलू कुमार का कि भाई Realme 12 Pro Plus water proof है या नहीं, टेस्ट करो प्लीज़। देखो भाई ये वाटर प्रूफ नहीं है तो मैं ऐसा टेस्ट क्यों करूं, क्योंकि फिर तो गाइस वही होगा कि मेरा नुकसान होगा। यस, S21 FE में IP68 रेटिंग दिया गया है तो मैं इसका किया था और आप वो वीडियो भी वॉच कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। मैंने पानी में डुबो करके इस स्मार्टफोन का मैं वीडियो शूट किया हूँ और वो आउटपुट भी आपको दिया हूँ। बाकी लास्ट क्वेश्चन है लक्ष्य स्टार बाई का कि अंडर 30 के प्राइस रेंज में बढ़िया स्मार्टफोन बता दीजिए जिससे यूट्यूब वीडियो अच्छे क्वालिटी में बना सकूँ, स्पेशली कैमरा अच्छा होना चाहिए। तो देखो भाई मेरे अकॉर्डिंग तो Samsung S21 FE है, क्योंकि यूट्यूब वीडियो अगर आप शूट करते हो तो आपको पोर्ट्रेट वीडियो चाहिए ही चाहिए और पोर्ट्रेट वीडियो सैमसंग के फ़ोन ही जल्दी प्रोवाइड कराते हैं। बाकी अदर्स फोन्स पे अगर मिलता भी है तो उसका एज डिटेक्शन वगैरह ये उतना बेटर होता नहीं है। तो मैंने भी इसी स्मार्टफोन को पिक किया था 1-2 साल पहले। सो देखो गाइस ये था हमारा top 20 questions Q and A video, जो कि हमने पिछले एक महीने से जितने भी वीडियो बनाए हों उसमें से कमेंट्स को छाटे वाटे हैं और उसमें से अभी q and a video में उसको ऐड किया है। और बाय द वे अगर आपका क्वेश्चन मिस हो गया हो तो आप कमेंट्स करके जरूर बताना, मैं अगले संडे को अपने q and a video में जरूर ऐड करूंगा। बाकी आपका क्वेश्चन पिक हुआ है या नहीं आप ये हमें कमेंट्स में जरूर बताना, तभी मुझे आइडिया लगेगा कि हमने कितने बंदों का क्वेश्चन पिक किया है जो कि इस वीडियो को वॉच किया है। बाकी आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर सकते हो लाइक, चैनल को कर सकते हो सब्सक्राइब।